हेलो बच्चों, welcome to Parishram school. आज हम डिस्कशन करेंगे चैप्टर नंबर वन के बारे में, जिसका नेम है create H T M L form using composer. उसका मतलब है कंपोज़र का यूज़ करके हमें H T M L form कैसे क्रिएट करना है वो इस चैप्टर में हमको सिखाया गया है। With increase in the use of inter internet, many activities have become online. We may use a web page to fill information about ourselves or a product. आज हम कई एक्टिविटीज़ ऑनलाइन करते हैं। वो करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल तो वेब पेज होना चाहिए। ओके, पहले हम वेब पेज बनाएंगे, उसके बाद वो वेबसाइट बनाएंगे, जिसमें हम वेब पेज में हमारी सभी डिटेल्स और हमारे प्रोडक्ट की सभी डिटेल्स इसमें फिल करेंगे। अगर मुझे ऐसा डेटा फिल करना है तो मुझे H T M L form का यूज़ करना पड़ेगा। ओके, तो फिर वो एच टी एम एल क्या है, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज है, जो हमें फॉर्म बनाने में यूज़ होगी। इसमें मैं कई सारे बटन्स आएंगे, वो मैं आपको बाद में बताऊंगी। HTML form are used to help the visit, visitor of the website to input data. HTML form हमें हेल्प करेगा जो वेबसाइट के विजिट करेगा उसके डेटा इनपुट करने में, ओके, और डेटा को कंट्रोल करने में और डेटा एंट्री के लिए। Okay, if you want to open a mail account और रजिस्टर ऑन ए वेबसाइट। आज हम कई चीज़ों की शॉपिंग्स ऑनलाइन करते हैं, ओके, वो ऐसे ही नहीं होती, पहले वो वेबसाइट में हमें रजिस्टर करना पड़ेगा, क्योंकि हमारे जो भी शिपिंग का एड्रेस है, ओके, वो सब उसमें डालना पड़ेगा, हमारी पर्सनल डिटेल्स उसमें सब देनी पड़ेगी। ओके, इसमें दो पार्ट्स है, अगर हम न्यू यूज़र्स हो गए तो वो डेटा फिल करेगा और दूसरा पॉइंट होगा उसमें गेस्ट यूज़र का। ओके, तो मोस्ट ऑफ वेबसाइट रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन रखती है। The information use to set up the account for the user. Okay, वो इंफॉर्मेशन से अकाउंट हमने यूज़र को क्रिएट करने देगा। In order to obtain such information on internet H T M L form are used. ये सब इंफॉर्मेशन डालने के लिए एच टी एम एल फॉर्म का यूज़ होगा। तो वो एच टी एम एल फॉर्म हम कैसे क्रिएट करेंगे? ओके, पहले हम रजिस्टर तो कर लेंगे वो वेबसाइट में, तो वेबसाइट में जो फॉर्म आया, जो first name, middle name, last name वाला, ओके, वो फॉर्म फिल करने के लिए मुझे एच टी एम एल फॉर्म का यूज़ करना पड़ेगा। कई बच्चों को एच टी एम एल आता होगा, अगर नहीं आता तो कोई दिक्कत नहीं, मैं आपको प्रैक्टिकल लेक्चर में प्रैक्टिकल डेमो भी दूंगी कैसे हम कंपोजर का यूज़ करके एच टी एम एल फॉर्म बना सकते हैं। Okay, this data is further store by the application and use to retrieve the detail about user registration on the website. हमने सारे की सारी जो डिटेल्स फिल कर ले, हमने रजिस्टर जो कर लिया वो हमारे वेबसाइट में स्टोर हो जाएगा। स्टोर इन द सेंस कि हमारे जो और रजिस्ट्रेशन की जो प्रोसेस होगी वो वहाँ होगी, हो जाएगी। ओके, अब form in H T M L is a container. Okay बच्चों, याद रखना है फॉर्म क्या है, तो कि वो एक कंटेनर है। क्यों? क्योंकि इसमें आप label, check box, text box, radio button, submit button, reset button, many more elements इसमें आप यूज कर सकते हैं। ओके, क्योंकि अगर मुझे एच टी एम एल का फॉर्म बनाना है तो एच टी एम एल फॉर्म क्या है, कंटेनर है जो इस, इस सब बटन को वो यूज करने देगा। Okay, these elements are used to enter the data as well as validate the data within the form. Okay, वो फॉर्म में हमें डेटा एंटर करने की परमिशन देगा। ये सब बटन क्या है, इसका यूज क्या है, हमें कैसे यूज करना है, वो बच्चों मैं आपको आगे सिखाऊंगी। Okay, We will create a simple form to enter the data using HTML tag, but before let us a discussion about the element used to create HTML form. यहाँ हमने आपको बताया है कि एलिमेंट्स आपको डेटा एंटर करने के लिए सब हमने एलिमेंट्स दिया, वो कैसे यूज करना है वो आप उसके बाद में सिखाऊंगी आपको। लेकिन यहाँ हमें डिस्कशन करना है ये, ये एलिमेंट के बारे में। The element use are described in the section below. ये ओके, इसके फर्स्ट है फॉर्म है, इनपुट है, टेक्स्ट एरिया है और सिलेक्शन एंड ऑप्शन बटन है। उसका मैं प्रैक्टिकल और थियरी दोनों का नॉलेज मैं आपको दूंगी। ओके, अभी हमने डिस्कशन जो किया वो फॉर्म का बेसिक था। अब पहले से हम लेंगे फॉर्म। ओके, फॉर्म एलिमेंट वो क्या है? The form element is used to create an HTML form. अगर मुझे एच टी एम एल में फॉर्म क्रिएट करना हो तो ये फॉर्म एलिमेंट का यूज होगा। ओके, उसका टैग क्या है बच्चों याद रखना है, कई बार एमसीक्यू में आता है। Okay, The tag start from and over from. Okay, ये टैग जो है वो ये स्टार्टिंग कमांड है और ये एंडिंग कमांड है। ओके, नीचे उसका सिंटेक्स भी दिया गया है एग्जांपल के थ्रू कि कैसे हम फॉर्म का यूज कर सकते हैं। देखो form action register register dot H T M L method equal post, यहाँ इनपुट एलिमेंट्स एंड फॉर्म मैंने क्लोज कर दिया। आपको समझ में ये एक्शन और मेथड नहीं आएगा, अभी मैं उसके बारे में आपको समझाती हूँ। ओके, ये इसका एग्जाम्पल है। क्लियर? फॉर्म का यूज कैसे होगा तो कि एच टी एम एल फॉर्म में फॉर्म बनाने के लिए। ओके, ये इसका टैग है और फॉर्म क्या है, एक कंटेनर है जिसमें हम सारे एलिमेंट्स यूज कर सकते हैं, इसमें स्टोर कर सकते हैं। ओके, अब डिस्कशन करते हैं फॉर्म के एलिमेंट्स के बारे में। बच्चों याद रखना, form elements use two attributes. Okay, तो कि वो क्या है, तो कि वो है एक्शन और मेथड। ओके, उस फर्स्ट हम एक्शन के बारे में डिस्कशन करेंगे, उसके बाद हम मेथड के बारे में डिस्कशन करेंगे। ओके, अब एक्शन क्या, उसका वर्क क्या है, याद रखना बच्चों, the action attribute is used to specify, specify where to send the data from, send, send the form data when the form in submission. इसका मतलब आप जब भी फॉर्म सबमिट करेंगे, ओके, तो जो डेटा हमने ट्रांसफर करना है, सेंड करना है, वो कौन करेगा, तो कि वो एक्शन एट्रीब्यूट्स करेगा। Okay, it's take a file name as value. Okay, वो value only for file name ही देखा। ओके, एक्शन का यूज क्या है, तो कि वो हमारा फॉर्म में जो डेटा है उसको सेंड करने के लिए सबमिशन, जब भी मैं सबमिट पे क्लिक करूँ, ओके, तब भी हमें डेटा आगे भेजना है। ओके, उसका यूज ये होगा, लेकिन वो उसकी वैल्यू कौन सी होगी, तो कि फाइल नेम ही लेगा। अभी हमने देखा ना यहाँ पे कि form action equal to register dot H T M L. अगर किसी का फाइल नेम होगा एच टी एम एल में तो उसका extension dot H T M L होगा। ओके, समझ में आ गया एक्शन का वो कि वैल्यू के हिसाब से क्या लेगा, वो फाइल का नेम लेगा। फिर उसने दिया है the file is open when the user click on the submit button after filling the data in the form. जब भी आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो ये फाइल में जो मैंने वैल्यू के हिसाब में रखी थी ना फ़ाइल के जो नेम मैंने रखा था ना, अभी हमने देखा register dot H T M L, उसके जो डिटेल्स होगी वो फॉर्म में दिखाई देंगी। ओके, ये था एक्शन पार्ट। अब दूसरा है मेथड एट्रीब्यूट्स। ओके बच्चों, याद रखना है method it's it's can can take two value, two method है तो कि क्या है, एक है गेट और पोस्ट। दोनों का मतलब मैं आपको समझा देती हूँ। गेट का, गेट में हम कैसे डेटा फिल कर सकते हैं, तो कि गेट में हम डेटा लिमिटेशन, ओके, इसमें हम डेटा लिमिटेशन है उस हिसाब से ही डेटा हम स्टोर कर सकते हैं, और पोस्ट में ऐसा कोई भी, कोई भी प्रकार का लिमिटेशन नहीं होगा। जो गेट मेथड है वो बच्चों बाय डिफॉल्ट मेथड है। उसका मतलब जब भी मैं फॉर्म क्रिएट करूँ, अगर मैं और आप कोई भी मेथड न ले तो वो बाय डिफॉल्ट कौन सी मेथड ले लेगा, तो कि वो गेट मेथड ले, ले लेगा। ओके, फिर गेट मेथड का यूज कैसे होगा, गेट क्या करता है, तो get method retrieve the data from the form and send it to the server by attaching it the end of the URL. इसका मतलब जो फॉर्म ने हमने डेटा डाला है ना, वो यूआरएल से सर्वर तक वो ये सेंड करेगा। ओके, गेट का काम क्या है, गेट का वर्क क्या है, तो कि वो सर्वर तक हमारा डेटा सेंड करेगा। और पोस्ट में हम कैसे डेटा फिल कर सकते, जो ब्लॉक के स्वरूप, ब्लॉक यानी कि, यानी कि, अ, हमें जो कह-, कहते हैं ना पासवर्ड, मीन्स के जो, जो ब्लॉक है डेटा हमें किसी को दिखाना नहीं है, ऐसा ट्रांजैक्शन करने के लिए मुझे पोस्ट मेथड की यूज करनी पड़ेगी। ओके, इसमें कोई लेंथ की कोई लिमिटेशन नहीं है, क्योंकि हमने गेट में लिमिटेशन, हम लिमिटेड ही डेटा इसमें एंटर कर सकते हैं, पोस्ट में ऐसी कोई लिमिटेशन नहीं है। ओके, और गेट मेथड कैसी है, तो कि बाय डिफॉल्ट। ओके बच्चों, ये आपको याद रखना है। अब यहाँ इनपुट एलिमेंट का यूज किया है। The input elements are used to insert the various field like radio button, text box, check box in the form. Okay, input का मतलब बच्चों ऐड करना, इनपुट करना। ओके, इनपुट का एलिमेंट्स का क्या, क्या वो होगा, वो हमें फील्ड को इंसर्ट करने की परमिशन देगा। तो कैसे कैसे फील्ड, तो कि ये है radio button, text box, check box, ये सारे के सारे बटन हमें इनपुट करने होंगे। ओके, उसका टैग भी आप याद रख लेना, इनपुट टैग स्टार्ट और इनपुट टैग ओवर, और ऐसे ही हम इनपुट भी लिख सकते हैं। ओके, हम इनपुट के साथ तीन डिफरेंस एट्रीब्यूट्स आएंगे, like a type, name and value. अगर मैं इनपुट का यूज कर सकती हूँ, ये सारे के सारे डिटेल आपकी बुक्स में है ही बच्चों। ओके, जब भी आप ये वीडियो देखें तो अपने बुक साथ में रखना, तो आपको ज़्यादा इसमें इंटरेस्ट होगा। The type attributes of the input element specify the field that is to be created in the form. Okay, name का यूज क्या होगा? अगर मैं जब भी फॉर्म क्रिएट करती हूँ, कोई भी बटन में, कोई भी फील्ड में ऐड करती हूँ, तो उसकी टाइप मुझे स्पेसिफाई करनी पड़ेगी। कैसे? यहाँ वो रेडियो बटन है, वो टेक्स्ट बॉक्स है, वो चेक बॉक्स है, क्या है, ओके, वो हम टाइप में लिखेंगे। The name attribute specifies the name of the use used for the field in the form. मैंने जो भी फील्ड लिया है फॉर्म में, उसका नाम मुझे क्या रखना है वो कौन डिसाइड करेगा, वो हम नेम एट्रीब्यूट्स में लिखेंगे। ओके, तो value attribute specify the different value of the field in the form. अब बारी आई वैल्यू की। वैल्यू का मतलब है अगर मैंने नाम लिखा तो नाम के सामने मुझे कौन सी वैल्यू डालनी है वो स्पेसिफाई करने के लिए हम कौन सा एट्रीब्यूट का यूज करेंगे, तो के वैल्यू का। ओके।